गंगा नदी, यमुना नदी, ब्रह्म पुत्र और कृष्णा और काविल ये सभी नदी या जाके मिल गई सागर में कहां मिल गई तो जाके अंत में कहां मिली तो सागर में हुई सब एक है तो जाकर मिलकर सागर में मिलकर वह एक ही समाल हो गई है गंगा, यमुना, ब्रह्म प पुत्र कुरुष्णा और कावेगी अलग-अलग ने दिया हैं। मगर कहां मिलती हैं तो जाके वे सागर में मिलकर एक हो जाती हैं। इसी तरह भारत वाशियों का देश ब्रेम भी एक ही है। एक ही समान बना हुआ है। दर्म है अनेकी जिनका सार वही है। दर्म हिंदू, मुसल्मान, सीक, पार्शी उनके दर्म अलग-अलग हैं। जिनका सार वही है। सार यानि कि सार तत्व जो हमको वो मुख्य रूप से सिखाते हैं वह वह एक ही है। पंथ है निराले, रास्ते सबके अलग-अलग हैं। अलग-अलग विसेस्ता है परन्तु सबकी मंजिल, मंजिल यानि कि जहां हमें पहुचना है वह तो एक ही है। दर्म अनेक है उनका पर क्या सार एक ही है कि वह हमें एक ही बाशा सिखाते हैं। बले ही संप्रदाई उनकी अलग-अलग हो यानि कि विसेस्ता भी उनकी अलग-अलग हो। रास्ते चाहे निराले, निराले यानि कि अलग-अलग हो पर सबका मंजिल यानि कि पहुचना, उनका दियाई तो एक ही है। इसे तरह सभी भारतवासियों का लक्ष एक ही है कि अपने देश की उन्नती करना उन्नती करना यानि कि उनको आगे ले जाना